नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग टू एवरीवन। तो आज अपना जो है मेवाड़ का इतिहास जो चल रहा है फिलहाल, और उसका भाग दो लेकर आ गया हूं आपके लिए थ्योरी क्लास। और दोस्तों कल अपन ने राव जैत्र सिंह पढ़ा, उसके बाद राव समर सिंह के बारे में भी बात की। तो दोस्तों ये ऐतिहासिक घटनाएं अपन ने पढ़ ली, स्टार्ट से पढ़ा, फर्स्ट पार्ट से, जैसे कि सबसे पहले गोहिल, उसके बाद बप्पा रावल, अल्लट, शक्ति कुमार, ठीक है ना, सामन सिंह, सभी पढ़े अपने, कुमार सिंह। तो कुमार सिंह के वंशज हुए थे राव जैत्र सिंह, और राव जैत्र सिंह के बाद उनके वंशज हुए समर सिंह, और समर सिंह के बारे में अपन बात करेंगे आज। उसके बाद है जो रतन सिंह के बारे में। तो दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel RAJASTHAN CLASSES में। चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और बेल प्रेस जरूर दबा दीजिए। और RAJASTHAN CLASSES के इस Whatsapp Group में आप शामिल नहीं है तो यहाँ पर मैसेज करके भी शामिल हो सकते हैं, और आपको ग्रुप का लिंक है जो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है वहां से भी ज्वाइन कर सकते हैं। चैनल जो टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर है जो लिंक दे रखा है, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर अपन देख लेते हैं समर सिंह, रावल समर सिंह के पुत्र कौन कौन हुए, रावल रत, रतन सिंह और कुंभकर्ण, ठीक है, ये दोनों पुत्र हुए। अब समर सिंह ने कम ही शासन किया है, और रतन सिंह, रतन सिंह जो है ये चित्तौड़ के शासक बने, और कुंभकर्ण, कुंभकर्ण कहाँ चले गए, मेवाड़। मेवाड़ में क्या किया, वहां पर है जो गोहिल वंश की स्थापना की, ठीक है। तो ये तो हो गया अपना क्लियर। अब देखिए रावल रतन सिंह का जो समय रहा था शासनकाल, वो रहा था तेरह सौ एक से तेरह सौ तीन तक रहा था, ठीक है ना, तेरह सौ एक से तेरह सौ तीन तक, मतलब कि दो साल शासन रहा था। चलिए तो अपन स्टार्ट करते हैं आज के इस सेशन को रावल रतन सिंह से। और रावल रतन सिंह के समय जो चित्तौड़ का साका भी हुआ था, ठीक है। चलिए दोस्तों, तो रावल रतन सिंह का जो काल रहा था, शासनकाल, वो रहा था तेरह सौ एक से तेरह सौ तीन तक, ठीक है। समर सिंह के पुत्र थे और रावल शाखा का अंतिम शासक था। रावल शाखा के ये अंतिम शासक थे जिनका नाम था रावल रतन सिंह, ठीक है। तो दोस्तों दिल्ली के सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी, उस समय दिल्ली के जो, अ, सल्तनत थी कौन, सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है। तो यहाँ पर अपन थोड़ा सा यहाँ पर देख लेते हैं, इसके हिसाब से आप यदि समझ जाए तो, ठीक है ना। तो देख लेते हैं दोस्तों, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दिल्ली है और दिल्ली के सुल्तान कौन थे, अलाउद्दीन खिलजी थे, ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी थे। और यहाँ पर है जो मेवाड़ के कौन थे, महाराणा रतन सिंह, ठीक है। तो यहाँ पर अपन सीधा डायरेक्ट बात करते हैं, आ, मतलब कि साके की। दोस्तों साका क्या होता है, साका वो युद्ध होता है जिसमें, आ, जो राजपूत, जो सेना और राजपूत राजा केसरिया साफा धारण करते हैं, ठीक है। और वहीं पर है जो सभी महिलाएं, जो रानी महिलाएं, जो रानियां होती है वो क्या करती है, वो जौहर करती है, जल जौहर या अग्नि जौहर, जौहर करती है, ठीक है। तो उसे है जो पूर्ण रूप से साके का रूप कहा गया है, साका कहा गया है, ठीक है। तो दोस्तों यदि अर्ध साके का अगर आपको पूछा जाए कि अर्ध साका, तो दोस्तों अर्ध साका वो होता है जहां पर केसरिया सापा धारण किया जाता है और जौहर नहीं होता है, उसे अर्ध साका कहते हैं। या फिर जौहर हो जाता है और केसरिया धारण नहीं होता है, तो दोस्तों इस प्रकार के साके को अर्ध साके का रूप दिया गया है, ठीक है ना। चलिए तो अपन यहाँ पर इस साके की बात करते हैं जो कि चित्तौड़ का प्रथम साका हुआ था और किस किस के बीच, रावल रतन सिंह और अलाउद्दीन खिलजी के बीच में हुआ। अलाउद्दीन खिलजी यहाँ पर कूच करके यहाँ पर आए मेवाड़ में। अब यहाँ पर बात करते हैं क्यों आए, देखिए यहाँ पर यह कारण हुआ कि राव रतन सिंह का विवाह किससे हुआ, रानी पद्मिनी से हुआ, ठीक है। तो रानी पद्मिनी से इनका विवाह हुआ और इनकी रानी का कहा जाता है कि ये सुंदर और सौंदर्य रूपी रानी थी, ठीक है। तो इसको प्राप्त करने के लिए उद्देश्य मतलब अलाउद्दीन ने मुख्य रूप से यहाँ पर आक्रमण किया। और काफी का कहना यह है कि अलाउद्दीन अपने साम्राज्य के विस्तार के लिए भी आक्रमण किया यहाँ पर। लेकिन यहाँ पर काफी जो पुस्तकों और कथनों के अनुसार ये जो है विद्वान हुआ था जो राघव चेतन हुआ था। राघव चेतन को यहां से देश निकाला दे दिया गया, किसके द्वारा, रावल रतन सिंह द्वारा देश निकाला दे दिया गया राघव चेतन को। राघव चेतन यहां से निकलकर अलाउद्दीन की चरणों में चला गया। वहां पर है जो इसने पद्मावती के सौंदर्य का वर्णन किया इसके आगे, अलाउद्दीन खिलजी के आगे, तो उसके कारण अलाउद्दीन खिलजी ने भी यहां पर युद्ध किया, ठीक है। तो दोस्तों यहां पर आक्रमण किया कुल यहां पर है जो देखिए कब, ये 28 जनवरी 1303 को, कब यहां से कब निकला, 28 जनवरी 1303 को यहां पर आक्रमण मतलब आक्रमण किया और 6 महीने की घेराबंदी के बाद, कुल 6 महीने इसने घेराबंदी की यहां पर। और उसके बाद कब किया आक्रमण, 26 अगस्त को। ये निकला कब यहां से, यहां से निकला था 28 जनवरी को, ठीक है। 6 महीने की घेराबंदी करने के बाद 26, देखिए दोस्तों 26 जनवरी को, 26 अगस्त को, ठीक है, 26 अगस्त 1303 को ये युद्ध हुआ, भयंकर युद्ध हुआ। और इससे पहले अलाउद्दीन खिलजी ने युद्ध से ही रणथंभौर पर साका हुआ। और देखिए इससे पहले रण अलाउद्दीन खिलजी द्वारा ही रणथंभौर पर भी साका हुआ था, लेकिन ये चित्तौड़ का पहला और राजस्थान का दूसरा साका था। राजस्थान का कितना दूसरा साका था, ठीक है दोस्तों। तो यहां पर है जो ये हो गया। अब अपन यहां से देख लेते हैं, बात कर लेते हैं।
चलिए तो चित्तौड़ का साका है जो देखिए, चित्तौड़ के साके में रानी पद्मिनी के चाचा भतीजा जो रतन सिंह के सेनापति थे, गोरा बादल, गोरा और बादल जो वीरगति को प्राप्त हुए और योद्धाओं ने केसरिया और वीरांगनाओं ने पद्मिनी के साथ जौहर किया। तो ये हुआ था साका। ठीक है दोस्तों, और अलाउद्दीन ने चित्तौड़ का किला है जो अपने पुत्र खिज्र खां को सौंप कर उसका नाम खिजराबाद रख दिया था। खिज्र खां को सौंप कर उसका नाम क्या रखा? खिजराबाद रख दिया। ठीक है, और प्रसिद्ध इतिहासकार अमीर खुसरो इस साके में अलाउद्दीन के साथ था। अमीर खुसरो भी इस युद्ध में, इस साके में अलाउद्दीन के साथ था। और दोस्तों रानी पद्मिनी सिंगल देश के राजा गंधर्व सेन की पुत्री थी। रानी पद्मिनी सिंगल देश के राजा गंधर्व सेन की पुत्री थी। तो दोस्तों इत, इस इतिहास को, इस साके के इतिहास को, रानी पद्मिनी के इतिहास को क्या माना जाता है? काल्पनिक इतिहास माना जाता है। तो दोस्तों इसके लिए अपन अलग से एक वीडियो बनाएंगे कि कहां पर, किस पुस्तकों में, किस, किस पुस्तकों के जरिए किसने कहा कि ये काल्पनिक इतिहास है। ये काफी अपन विस्तार से पढ़ेंगे, बाद में पढ़ेंगे। ये है जो अपने इसमें सिलेबस में है ही नहीं वैसे। ठीक है, चलिए तो ये जो है अपन देखिए, रानी पद्मिनी सिंगल देश, सिंगल देश मतलब कि श्रीलंका, श्रीलंका के राजा गंधर्व सेन की पुत्री और रानी पद्मिनी थी। ठीक है, वहां पर राव रतन सिंह मतलब रावल रतन सिंह ने उनसे विवाह किया। दोस्तों विवाह कैसे किया, ये विवाह की घटना कैसे हुई, ये भी अपन बाद में पढ़ेंगे अच्छे से, अलग से। ठीक है, वो अलग से पढ़ लेंगे एक वीडियो बना के। अच्छा दोस्तों, रानी पद्मिनी के तोते का नाम हीरामणि था। ठीक है, हीरामणि तोता दोस्तों, ये हीरामणि तोता है ना, हीरामणि तोता राय जाति का तोता था और ये दर्रा अभ्यारण्य और गागरोन अभ्यारण्य में ये मुख्य रूप से अब है जो पाया जाता है। ठीक है, तो दोस्तों राव रतन सिंह, देखिए मुख्य कारण जो रहा था ना इसका, अलाउद्दीन खिलजी के मतलब इस आक्रमण का मुख्य जो कारण रहा था वो रहा था राव रतन सिंह। राव रतन सिंह की सुंदर रानी को प्राप्त करने की लालसा, पहला तो कारण यही था। ठीक है, उसके बाद दूसरा कारण यह था कि चित्तौड़ दुर्ग का सामरिक महत्व व भौगोलिक स्थिति, ठीक है, और अलाउद्दीन का अत्यधिक महत्वाकांक्षी और साम्राज्यवादी होना, ये तीन मुख्य कारण थे। लेकिन पहला कारण जो था रावल रतन सिंह की सुंदर रानी को प्राप्त करने की लालसा का ये प्रथम कारण था, क्योंकि ये सभी जो है किसने बताया वहां पर, राघव चेतन ने बताया कि रतन सिंह का ये विद्वान पंडित था जिसको रतन सिंह द्वारा देश निकाला दे दिया गया था और अलाउद्दीन की चरण में चला गया था। तो इसने ही जो वहां पर है जो ये सारा वर्णन करके है जो इस युद्ध को अंजाम दिलवाया। ठीक है, तो दोस्तों देखिए यहाँ पर इसको देख ले, तेरह सौ तेरह के बाद सोनगरा चौहान मालदेव को, यहाँ पर देखिए ये क्या होता है, तेरह सौ तेरह में सोनगरा चौहान जो थे मालदेव को अलाउद्दीन ने चित्तौड़ का प्रशासन सौंपा।
ठीक है। तो दोस्तों ये आप अवश्य है जो ध्यान रखेंगे, ये सोनगरा चौहान मालदेव की, मालदेव को सौंपा था चित्तौड़ का प्रशासन। चलिए यहाँ पर है जो ये युद्ध हो जाता है समाप्त, ठीक है। तो ये है जो मुख्य रूप से जो होता है ये देखिए अलाउद जो अलाउद्दीन और अलाउद्दीन और किसका, रावल रतन सिंह, इन दोनों का जो इतिहास है ये इस साके के अंतर्गत ही हुआ है इतिहास, क्योंकि इनका शासनकाल बहुत कम ही रहा था। इन्होंने जैसे ही पद्मिनी से विवाह किया उसके जस्ट बाद में जो दोस्तों ये है जो साका हो गया। और इसके बारे में थोड़ी सी अपन ये चर्चा कर लेते हैं कि पद्मावत ग्रंथ जो लिखा ये किसने लिखा। देखिए पद्मावत ग्रंथ जो लिखा ये लिखा मोहम्मद मलिक जायसी, मोहम्मद मलिक जायसी, ठीक है, इसने इन्होंने लिखा इस ग्रंथ को। और ये है ग्रंथ पद्मावत। और दोस्तों कब लिखा, 1540 में, और किसके समय, शेरशाह सूरी के समय। क्लियर, ठीक है ना, ये आपका हो गया बिल्कुल क्लियर। और यहाँ पर भी मैंने आपको बता दिया ये इस प्रकार से है जो ये युद्ध और ये साका हुआ है, ठीक है दोस्तों। चलिए अब अपन देखते हैं हमीर को, राणा हमीर को, और राणा हमीर को देखते हैं। और राणा हमीर जो है देखिए दोस्तों, राणा हमीर का जो शासनकाल रहा था 1326 से 1364, इन्होंने पुनः है जो उस पर आक्रमण करके, ठीक है, वापस से अपने मेवाड़ राज्य को स्थापित किया, ठीक है। गुहिल वंश की शाखा है ये। और देखिए राणा, यहां से राणा का, राणा की उपाधि स्टार्ट हो चुकी थी, शुरुआत हो चुकी थी, ठीक है दोस्तों। और सिसोदा का वंश है जो ये कहलाए। और देखिए अरि सिंह के पुत्र, देखिए दोस्तों यहाँ पर जो है अरि सिंह के पुत्र ये हुए, ठीक है। और अरि सिंह ने मेवाड़ को वापस से जागृत किया था, मेवाड़ को वापस से है जो अपने मेवाड़ का साम्राज्य अपने अधीन में किया था, ठीक है। तो दोस्तों देखिए जिसने सोनगरा चौहान अरि सिंह की बात करें अपन, जिसने सोनगरा चौहान मालदेव के पुत्र जैसा को, ये जैसा को, जैसा का नाम था जय सिंह को पराजित कर चित्तौड़ को जीता। ये किसके अनुसार? ये दोस्तों ओझा के अनुसार। ओझा ये कहते हैं, ओझा कौन? गौरी शंकर ओझा ये कहते हैं कि अरि सिंह ने सोनगरा चौहान मालदेव के पुत्र जय सिंह को पराजित करके चित्तौड़ को जीता था। सिसोदिया वंश का संस्थापक कौन? राणा हमीर। और प्रथम राणा शासक कौन? राणा हमीर, ठीक है। तो दोस्तों मेवाड़ का उद्धारक और सिसोदिया साम्राज्य का संस्थापक भी इन्हें ही कहा जाता है, ठीक है। तो उपाधियां दोस्तों, उपाधियां, उपाधियां इन्हें कौन कौन सी मिली? देखिए कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति में क्या मिली है कि विषम घाटी पंचानन, विषम घाटी पंचानन की उपाधि कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति में है जो मिलती है, ठीक है। तो दोस्तों रसिक प्रिया जो कि कुंभा द्वारा जो लिखित है, रसिक प्रिया में वीर राजा की उपाधि दी गई है कुंभा द्वारा, ठीक है ना।
तो दोस्तों ये अब अपन आगे पढ़ेंगे कुंभा वगैरह। तो कुंभा है, सांगा है, तो कुंभा ने अपने इन वंशज की उपाधि है जो वीर राजा के हिसाब से दी थी, ठीक है। तो दोस्तों हमीर, हमीर सिसोदिया ने सिंगोली का युद्ध जो कि चित्तौड़गढ़ में हुआ था, मैं दिल्ली के सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक को पराजित किया था, ठीक है। तो ये हो गया अपना राणा हमीर सिंह का इतिहास, ठीक है दोस्तों। चलिए अब, अब आगे अपन देखते हैं राणा छत्र सिंह। राणा चैत्र सिंह को देख लेते हैं। और राणा चैत्र सिंह जो है, राणा खेता उनका जो वास्तविक नाम था, और तेरह सौ चौसठ से तेरह सौ बयासी तक इनका शासनकाल रहा था। और दोस्तों ये राणा हमीर के पुत्र हुए थे राणा चैत्र सिंह, और इन्होंने बूंदी को अपने अधीन किया था। बस इनका इतिहास इतना ही है, ठीक है। अब अपन देख लेते हैं राणा लाखा, महाराणा लाखा को। देखिए महाराणा लाखा यहाँ से स्टार्ट होते हैं, महाराणा लगाने स्टार्ट होते हैं यहाँ से। और दोस्तों इनका वास्तविक नाम लक्ष्य सिंह था और इन्होंने शासन किया था तेरह सौ बयासी से चौदह सौ इक्कीस तक, ठीक है। महाराणा खेता के ये पुत्र हुए थे। और राणा लाखा के काल में मगरा जिले के जावर गांव में चांदी की खान की खोज हुई थी। दोस्तों इसी प्रकार आहड़, आहड़ है जो ये एक व्यापारिक केंद्र बना था, किसके समय? अल्लट के समय बना था, है ना। तो इसी प्रकार राणा लाखा के समय, राणा लाखा के काल में मगरा जिले के जावर गांव में चांदी की खान की खोज की गई और वहां पर है जो भारी मात्रा में चांदी व सीसा का है जो उत्खनन किया गया और उच्च मात्रा में मिलने शुरू हुए थे। अच्छा दोस्तों, यहाँ पर अपन देख लेते हैं ये थोड़ी सी जानकारी कि कुंवर चूड़ा व राणा मोकल इनके पुत्र हुए थे। कुंवर चूड़ा और राणा मोकल इनके पुत्र हुए थे। जो कुंवर चूड़ा के, कुंवर चूड़ा के बारे में आपने सुना ही होगा, ठीक है। तो देखिए राणा लाखा के समय पिसोला झील का निर्माण किसने करवाया था? चित्तरमल बंजारे ने करवाया। तो दोस्तों झीलें अपन ने अलग से इसी प्रकार इतनी विस्तार से पढ़ी है, उसमें भी सारा टॉपिक है जो ऐड करने की कोशिश की है, वो आप अवश्य देख लेना, झीलें भी है ना। चलिए तो यहाँ पर अपन देख लेते हैं सीतरमल बंजारे ने निर्माण कब करवाया? राणा लाखा के समय पिछोला झील का निर्माण करवाया। वृद्धावस्था में मारवाड़ के शासक राव चूड़ा राठौड़ की पुत्री, देखिए राव चूड़ा ये किसकी बात करें अपन, ये जोधपुर के राव चूड़ा की बात करें, ठीक है। तो ये देखिए वृद्धावस्था में मारवाड़ के शासक राव चूड़ा राठौड़ की पुत्री और रणमल की बहन हंसाबाई से विवाह किया इन्होंने। किसने? मारवाड़ के शासक, मारवाड़ के शासक मतलब वो कौन थे? राव चूड़ा थे। इनकी पुत्री थी हंसाबाई, इनसे विवाह किया। किसने किया? महाराणा लाखा ने किया दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है देखिए, यहाँ पर यह होता है कि यह सशस्त्र हुआ, मतलब वहां पर एक शर्त हुई कि हंसाबाई से जो उत्पन्न पुत्र होगा वही है जो यहाँ का उत्तराधिकारी बनेगा।
तो उस समय जो राव चूड़ा ने भी ये शपथ ली कि मैं जो यहाँ का उत्तराधिकारी नहीं बनूंगा और हंसाबाई से जो भी पुत्र उत्पन्न होगा वो है जो इसका उत्तराधिकारी बनेगा, मेवाड़ का उत्तराधिकारी बनेगा। और राणा मोकल है जो हंसाबाई का पुत्र था, वही है जो यहाँ का है जो बना था उत्तराधिकारी। और दोस्तों राव जो राव राणा चूड़ा, राव चूड़ा जो रहे थे वो क्या रहे थे, आ, उम्र भर मतलब कि ता उम्र कुंवारे रहे थे। और इन्होंने जो प्रतिज्ञा ली थी, भीष्म प्रतिज्ञा ली थी, मैं ताउम्र कुंवारा रहूंगा और जो शासन नहीं करूंगा। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर उन्होंने उन्हें जो क्या कहा जाता है, मेवाड़ का भीष्म पितामह भी कहा जाता है और राजस्थान का भीष्म भी कहा जाता है। तो ये इस प्रकार से है जो आप अवश्य ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों अब अपन देख लेते हैं राणा मोकल के बारे में, महाराणा मोकल। ठीक है, महाराणा मोकल का थोड़ा सा इतिहास देख लेते हैं, इसके बाद अपन कल पढ़ेंगे। इसके बाद जो अपना आता है महाराणा कुंभा पढ़ेंगे, वो कल पढ़ेंगे। महाराणा मोकल के बाद कुंभा को केवल एक ही भाग में पढ़ेंगे। ठीक है दोस्तों, केवल एक भाग में केवल कुंभा पढ़ेंगे, काफी जो है विस्तार से अपन पढ़ेंगे। ठीक है ना, तो महाराणा मोकल के बारे में अगर बात करें 1421 से 1433 तक इनका शासनकाल रहा था। ठीक है, तो दोस्तों राणा लाखा व हंसाबाई से उत्पन्न पुत्र थे ये महाराणा मोकल, ये तो अभी अपन ने बात कर ली है। और राणा मोकल ने समिद्धेश्वर मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया 1021 के समथिंग, वहां पर है जो त्रिभुवन नारायण शिव मंदिर बनवाया था और उसका है जो जीर्णोद्धार किसने करवाया, राणा मोकल ने, और किस नाम से, मोकल का समिद्धेश्वर मंदिर के नाम से करवाया। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर अब अगर अपन आगे देखें तो द्वारकाधीश विष्णु मंदिर का भी इन्होंने निर्माण करवाया। ठीक है, तो राणा मोकल की हत्या किसने की, आ, खेता की पासवान, महाराणा खेता, महाराणा खेता हुए थे चैत्र सिंह, महाराणा खेता की पासवान या खातिन के पुत्र, खातिन के पुत्र जो हुए थे चाचा व मेरा, दोनों ने मिलकर 1433 में इनकी हत्या कर दी थी। ठीक है, और दोस्तों यहाँ पर आगे देखें तो अहमद खां के साथ हो रहे जिलवाड़ा युद्ध चार भुजा जो कि राजसमंद में के मैदान में मैपा पंवार के कहने पर हत्या कर दी गई थी। यह हत्या कहां पर की गई थी? जिलवाड़ा के युद्ध के समय और अहमद खां के साथ हो रहे युद्ध के समय और मेवाड़ में मैपा पंवार के कहने पर इन दोनों ने हत्या कर दी। तो दोस्तों ये हो गया अपना पार्ट टू, आज का मेवाड़ का पार्ट टू। ये अपन है जो प्रश्नोत्तरी इसकी कल पढ़ेंगे, कल है जो महाराणा कुंभा को भी पढ़ लेंगे कल सुबह। तो दोस्तों पढ़ने के बाद अपन इसकी प्रश्नोत्तरी पढ़ेंगे। ठीक है, तो आप सभी बताएं अवश्य कि कैसी लगी क्लास आपको। दोस्तों मैं यहाँ पर जो आपको मैंने कल भी बताया था, कल की क्लास में भी, कि अपन जो है यहाँ पर आ, मतलब पूरी स्टोरी के माध्यम से मैं आपको नोट्स बनाकर प्रोवाइड करवा रहा हूं। तो दोस्तों स्टोरी के माध्यम से मतलब कि पूरी जानकारी इसके अंतर्गत ऐड कर रहा हूं, एक भी तथ्य पीछे नहीं छोड़ा हूं। इसलिए दोस्तों ये काफ़ी है जो मेवाड़ का इतिहास अपने समय लगेगा, मतलब कि छः सात पार्ट भी बन सकते हैं, मतलब कि छः हाँ पाँच छः पार्ट अवश्य बनेंगे दोस्तों, ठीक है ना। तो अपन अच्छे से क्लियर करेंगे ताकि कहीं से भी प्रश्न पूछा जाए ना तो अपन वहां पर बिल्कुल है जो आ, क्लियर कर पाएंगे। तो दोस्तों आपकी आपको ये जो आज की वीडियो कैसी लगी, जरूर अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, आपके दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना और अवश्य बताएं कि किस प्रकार की लगी। आपके कमेंट देखने के लिए मैं आतुर हूं, क्योंकि दोस्तों आपके कमेंट से मुझे है जो बिल्कुल मोटिवेट मिलता है, ताकि आपके लिए मैं अच्छी अच्छी कमेंट है जो कंटेंट एंड कंटेंट इसी प्रकार है जो उपलब्ध करवाता रहूं। तो दोस्तों आप सभी का प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद।